अगर आप भी होटल वाले स्टाइल में हरी चटनी बनाना चाहते हैं तो चलिए मेरे साथ मेरे किचन फुड एजुकेशन अंड ट्रेबल विट डीसी में सब्सक्राइब करें अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है और ये जो पास में बैल है इसको जरूर क्लिक कर दें त छोटा सा अद्रक का टोकडा जीरा करीबन एक चमच और काला नमक है ये आदा चमच और एक हमको लगेगा साधा नमक और धही तो हमें करना क्या है पटा-फट हमको होटल जैसी चटनी तयार करने के लिए इन सब चीजों को मिक्स करना है और हमारे जो मिक्सी ग्रेंडर होत तो इन चीजों को ले लीजिए इस तरीके से मिल्ची को आधी तोड़ लीजिए बीश में से और यह उनिवर्सल चटनी है आप इसको एंजॉय कर सकते हैं खमन ढोकले के साथ में आपके कचोरी समोसे इन सबी चीजों के साथ में मैंने अद्रक डाल दिया है इसके अंदर अ करके देखेंगे उसके बाद अगर लगे का तो यह नमक को और एट करेंगे अभी मैं इसमें आड़ कर रहा हूं आधा चम्मज साधा नमक इसको अब हम लोग फटा-फट ग्राइंड करते हैं थोड़ा सा पानी इसमें आड़ करेंगे पानी ज्यादा ने डालें यह हुआ है लगभग आधा कप पानी अब इसको ग्राइंड करते हैं देखिए दो एक मिनुट पिसने के बार ऐसा दरदरा पिस गया है यह अब इसमें टाइम आ गया है कि हम फटा-फट इसमें दही आड़ कर दें मैं दही ले ले लेता हूं दही आपको आड़ करना है लगभग दो से धाई चम्मज दही मैंने अड़ कर दिया अब इसको कवर अब करते हैं और फिर से फीचते हैं तो फ्रेंड्स आपकी हरी चटनी पर्फिक कंशिस्टेंसी के अंदर तयार है एंजोई करने के लिए इसको अलग अलग बेसे के साथ में भले आप चाहें तो इससे कचोरी के साथ खाएं समोसे के साथ खाएं आप इसे पकोडों के साथ खाएं और उसयंग आपके हरी चटनी के साथ में अगर मीठी चटनी हो तब तो यह बहुत अच्छी टेस्ट लगती है अगर वो नई भी हो तो इसके अंदर डालें थोड़ी शकर और इसे एंजॉय करें खमंड वगेरा के साथ में भी तो यह रहा आपका हरी चटनी अगर आपको यह मेरी रेसिपी पसं सुडियो तक धन्यवाद दोस्तों